प्रदेश में राज्य निर्वाचन आयोग ने त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही ग्रामीण क्षेत्र में आदर्श आचार संहिता भी लागू की जा चुकी है। खंडवा के सात विकास खंड में तीन चरणों में चुनाव होने हैं। परिणाम की घोषणा 14 और 15 जुलाई को होगी। प्रशासन ने इसको लेकर अपनी तैयारियां भी तेज कर दी है। जिला निर्वाचन अधिकारी ने मानसून के सीजन को ध्यान में रखते हुए सभी ग्राम पंचायतों में पोलिंग बूथ तक पहुंचने के रास्ते और मतदान केंद्र में बारिश के कारण कोई व्यवधान पैदा न हो सके, इस बात के निर्देश दे दिए हैं। खंडवा जिला निर्वाचन अधिकारी और खंडवा कलेक्टर अनूप कुमार सिंह ने बताया कि संवेदनशील, अति संवेदनशील मतदान केंद्रों को चिन्हित किया जाएगा। वहां भी शांतिपूर्ण ढंग से चुनाव करवाने को लेकर बल तैनात किया जाएगा।
राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा आज दोपहर में त्रिस्तरीय पंचायत निर्वाचन के कार्यक्रम की घोषणा की गई है। उस घोषणा के साथ ही ग्रामीण क्षेत्र में आदर्श आचार संहिता प्रभावशील हो गई है। इस घोषणा के साथ ही अपने यहाँ तीन चरणों में विकास खंडों में चुनाव होंगे। पहले चरण में हमारा खंडवा, हरसूद और बड़ड़ी है, जिसका निर्वाचन 25 जून को होगा। दूसरे चरण में अपना खालवा और पुनासा है, जिसका निर्वाचन 1 जुलाई को होगा। और तीसरे चरण में पंधाना और छैगांव माखन है, जिसका निर्वाचन 8 जुलाई को होगा।
मतगणना वगैरह सर किस दिन क्या होगी इसमें?
मतगणना जो पंच, सरपंच और जनपद पंचायत सदस्यों की 14 जुलाई को होगी और जिला पंचायत सदस्यों की 15 जुलाई को होगी।
वोटिंग किस तरह की?
बारिश के मौसम में हमारी प्राथमिकता यही रहेगी कि जो हमारे जो मतदान केंद्र हैं उसमें जो भी हमारी बिल्डिंग है वो हम लोग सुनिश्चित कर सकें किसी भी स्थिति में उसमें कोई पानी ना टपके। इसके लिए अपनी टीमों को निर्देशित कर दिया जाएगा। तीन से चार दिन में जहाँ कहीं भी ऐसी संभावना होगी उसको इंश्योर कर लिया जाएगा और जो हमारे मतदान केंद्र तक पहुँचने के मार्ग हैं वो इस तरीके से सुगम किए जाएँ कि किसी भी स्थिति में वहाँ लोग आसानी से पहुँच सकें। इस तरीके के जो भी मतदान केंद्र वहाँ सेक्टर मजिस्ट्रेट और पुलिस की संयुक्त टीम द्वारा सर्वे किया जाएगा और पूर्व में जो घटनाएं उसके आधार पर उसको संवेदनशील, अति संवेदनशील मतदान केंद्रों में चिन्हित किया जाएगा और आवश्यकता अनुसार बल उसी हिसाब से डिप्लॉय किया जाएगा ताकि हम फेयर इलेक्शन करा पाना सुनिश्चित कर सकें।
खंडवा जिले में 25 जून को पहले चरण का निर्वाचन होगा, जिसमें खंडवा, हरसूद और बड़ली में वोट डाले जाएंगे। दूसरा चरण 1 जुलाई और तीसरा चरण 8 जुलाई को होगा। ग्राम पंचायत और जनपद के वोटों की गिनती 14 जुलाई को और जिला पंचायत सदस्यों के मतदान की गिनती 15 जुलाई को होगी। Bureau report, MP news, Khandwa.